आईपीएल में आज हैदराबाद के राजीव गांधी स्टेडियम पर पैट कमिंस की कप्तानी वाली सनराइजर्स हैदराबाद और ऋतुराज गायकवाड़ की कप्तानी वाली चेन्नई सुपरकिंग्स के बीच मुकाबला होना है। सनराइजर्स हैदराबाद vs Chennai Super King playing Indian Premier League में आज एक अहम दिन है। हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम पर सनराइजर्स हैदराबाद और चेन्नई सुपरकिंग्स की टीमों के बीच भिड़ंत होनी है। दोनों टीमें अभी तक ठीक-ठाक प्रदर्शन करती आई हैं। हालाँकि पिछले मैच में हार का सामना करना पड़ा है। हम आपको बताएँगे कि एसआरएच और सीएसके की इस वक्त हालत पॉइंट्स टेबल में क्या है, लेकिन इससे पहले ये जान लेते हैं कि टीमें आज किस प्लेइंग 11 के कॉम्बिनेशन के साथ मैदान में उतरेंगी। इम्पैक्ट प्लेयर बदल दे रहे मैच का नक्शा। इस साल के आईपीएल में इम्पैक्ट प्लेयर मैच पर काफी असर डाल रहे हैं। अचानक आया खिलाड़ी मैच का रुख बदलने की क्षमता रखता है। पिछले कुछ मैचों में हमने ये देखा भी है। मेजबान टीम सनराइजर्स हैदराबाद की बात की जाए तो टीम ने अब तक हर मैच में अलग-अलग इम्पैक्ट प्लेयर्स का इस्तेमाल किया है। हालाँकि टीम के लिए दिक्कत यह है कि स्टार ऑलराउंडर वानिंदु हसरंगा अभी भी टीम के साथ नहीं जुड़ पाए हैं। इस बीच आज के मैच में संभावना जताई जा रही है कि उमरान मलिक को मौका दिया जा सकता है। जिस तरह से एलएसजी के लिए मयंक यादव ने अपने पेस और स्पीड से विरोधी टीम के बल्लेबाजों को चकमा दिया है, उसके बाद हो सकता है कि उमरान की टीम में एंट्री हो जाए। अब उन्हें केवल एक ही मैच में मौका मिला था, जिसमें वे केवल एक ही ओवर डाल पाए। टीम मयंक अग्रवाल और अभिषेक शर्मा में से किसी एक तो इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पर लेकर आ सकती है। मुस्तफिजुर रहमान की जगह कौन खेलेगा? चेन्नई सुपरकिंग्स के लिए बांग्लादेशी गेंदबाज मुस्तफिजुर रहमान अगले कुछ मैच नहीं खेल पाएंगे। वे कुछ जरूर काम के लिए अपने देश लौट गए हैं। उम्मीद है कि एक दो मैच के बाद वे वापस आ जाएंगे। इस बीच सवाल यही होगा कि रहमान की जगह टीम किस खिलाड़ी को मौका देगी। उम्मीद है कि मथीसा पथिराना को टीम में लाया जा सकता है। वहीं शिवम दुबे को भी इम्पैक्ट सब के तौर पर लिया जा सकता है। हालाँकि ये काफी कुछ इस बात पर निर्भर करेगा कि कौन सी टीम पहले बल्लेबाजी करती है। सीएस तीन और श्र इस वक्त सातवें स्थान पर। अगर अंक तालिका में दोनों टीम की स्थिति के बारे में बात की जाए तो सीएसके अभी तीसरे स्थान पर है। टीम ने तीन में से दो मैच जीते हैं और एक में उसे हार का सामना करना पड़ा है। वहीं एसआरएच नंबर सात पर है। हैदराबाद ने अपने तीन में से एक ही मैच जीता है और दो में हार मिली है। अगर सीएसके आज जीत जाती है तो वो टॉप दो में पहुंच जाएगी। वहीं अगर हैदराबाद की टीम बाजी मारती है तो उसके पास मौका होगा कि वो टॉप चार में पहुंच जाए। सनराइज हैदराबाद की संभावित team: Mayank Agarwal, Travis Head, Abhishek Sharma, Aiden Markram, Heinrich Klaasen wicketkeeper, Shahbaz Ahmed, Abdul Samad, Pat Cummins कप्तान भुवनेश्वर कुमार, मयंक मार्कंडे, जयदेव उनादकट, उमरान मलिक।
चेन्नई सुपर किंग्स की संभावित टीम रचिन रविंद्र, ऋतुराज गायकवाड़, कप्तान Ajinkya Rahane, Daryl Mitchell, Shivam Dube, Sameer Rizvi, Ravindra Jadeja, M S Dhoni wicketkeeper Deepak Chahar, Tushar Deshpande, Maheesh Theekshana, Matheesha Pathirana.